नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। बहुत जल्दी आप भूल जाएंगे कि रेलवे स्टेशन से ट्रेन पकड़ रहे हैं या एयरपोर्ट से फ्लाइट, क्योंकि जिस तरीके से एयरपोर्ट पे यूजर चार्ज वसूला जाता है, ठीक उसी तरीके से रेलवे ने पूरी तैयारी कर ली है कि रेलवे स्टेशन पे भी यूजर चार्ज वसूला जाएगा, ख़ास तौर से उन स्टेशन पे जहां पे कि भीड़ भाड़ ज़्यादा रहती है। और ये चार्ज इस तरीके से वसूला जाएगा कि आपको पता भी नहीं चलेगा, टिकट में ही इसे इंक्लूड कर दिया जाएगा। Railway Board के चेयरमैन बीके यादव के हवाले से जो खबर आ रही है, उन्होंने कहा है कि हम यूजर चार्ज के रूप में बहुत छोटी रकम वसूलने जा रहे हैं। हम उन स्टेशन पे ये चार्ज वसूलने का नोटिफिकेशन जारी करेंगे जिन्हें रीडेवलप किया जा रहा है या जिन्हें रीडेवलप कर दिया गया है। जब स्टेशनों का पुनर्विकास हो जाएगा तो इस पैसे का इस्तेमाल रेलवे की सुविधा बढ़ाने में किया जाएगा। एयरपोर्ट की तरह हम रेलवे स्टेशन पर भी वर्ल्ड क्लास सुविधा देना चाहते हैं। हम अपनी सभी प्रमुख रेलवे स्टेशनों को अपग्रेड करना चाहते हैं। तो जब सवाल उनसे पूछा गया कि आखिरकार कितने रेलवे स्टेशन पे आप ये चार्ज वसूलेंगे, तो उनका जवाब था कि देश में कुल सात हज़ार के आसपास रेलवे स्टेशन हैं, उसमें दस से पंद्रह परसेंट पे, यानी कि आप सात सौ से एक हज़ार के स्टेशन पे ये चार्ज वसूला जाएगा। NITI Aayog के CEO हैं अमिताभ कांत, उनका कहना है कि पीपीपी मॉडल के तहत इन स्टेशनों को वर्ल्ड क्लास बनाया जाएगा। नई दिल्ली और मुंबई रेलवे स्टेशन का पूरी तरीके से कायाकल्प हो जाएगा। जापान और दक्षिण कोरिया जैसे देशों में भी विकास की कहानी रेलवे के बुनियादी ढांचे से प्रेरित है। आने वाले समय में देश की जीडीपी में डेढ़ से दो परसेंट का रेलवे का योगदान हो सकता है। अभी अमिताभ कांत ये भी कहते हैं कि रेलवे का निजीकरण नहीं किया जा रहा है, निजी कंपनियां कुछ साल के लिए ट्रेन चलाएगी। और वो आगे जोड़ रहे हैं कि देश में आधुनिकता की ज़रूरत है, इसमें कंप-, इससे कंपटीशन भी बढ़ेगा। अब यदि बात करें कि वो स्टेशन सात सौ से लेकर के एक हज़ार के बीच में कौन से होंगे, तो उसमें ए और ए वन क्लास के जो भी स्टेशन होंगे, लाइक दिल्ली, लाइक मुंबई, कोलकाता, वो इसमें शामिल है। और ऐसे स्टेशन की संख्या चार सवा चार सौ बताई जा रही है, आप इस चार्ट में देख सकते हैं। तो कुल मिलाकर के ये है कि हर चीज़ पब्लिक से और कंज्यूमर से वसूलना है, आ, चाहे रेलवे हो, चाहे बस हो, चाहे एयरपोर्ट हो, सब जगह पे चार्ज बढ़ता ही जा रहा है। डीजल पेट्रोल की कीमत पहले से ही उसमें आग लगी हुई है। आम आदमी कहे तो किससे कहे, कुछ नहीं कह सकते। आपको बेहतर सुविधा के नाम पे इसी तरीके से आपके जेब से पैसे निकाले जाते रहेंगे। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना।